हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और देखिए हमारे नए वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं हूँ जगन और दुरुकरजी.com पर आप सब का स्फागत है दोस्तों Honor Company ने चीन में अविजदे की वेंड में अपना नया मेडरें स्मार्टफॉन Honor B10 पेश कर दिया है Honor B10 में भी Huawei Mate 10 में इस्तेमाल किया गया टॉप एंड हाई सिलिकॉन क्रीन 970 प्रोसेसर इस्तेमाल किया गया है और इस फोन में AI के लिए Neural Processing Unit है Honor B10 की खास्यत है इसमें दिया गया डोल डियर कैमरा सेटप इसके अलावा फोन में 6GB RAM और 18.9 aspect ratio वाला full screen display भी दिया गया है अभी फोन को चीन में लॉंच किया गया है और कमपनी पास दिसमबर को लेंडन में होने वाले एक इवेंड में इसे ग्लोबली भी पेश करेगी इस इवेंड में Honor 7X को भी पेश किया जाएगा दोस्तों वेरेंट के आदार पर स्मार्टफोन की अलग-अलग कीमत है चीन में Honor B10 के 4GB RAM और 64GB वेरेंट की कीमत करभ 26,412 रुपे तक रखी गई है और 6GB RAM और 64GB स्टोरज वेरेंट की कीमत करभ 29,312 रुपे तक रखी गई है इस क्याला आवाज 6GB RAM और 128GB स्टोरज वेरेंट करभ 34,212 रुपे तक की कीमत में मिलेगा Honor का ये स्मार्टफोन 5 डिसंबर से चीन में Black, Aurora Blue, Gold और Red Color variant में विक्री के लिए उपलब्ध होगा device की मैं हाइलेट्स देखें तो खूबसुरत कलर के साथ device की Ultra 3 Metal Body पर Metal की ही स्मूथ फिनिशिंग दे गई है device के पैनल वो नीचे की और antenna bands दे गए है साथी दोनों camera setup के लिए LED flash की placement स्मार्टफोन को एक decent look देती है दोस्तो ये dual camera setup ही phone की सबसे बड़ी खास्यत है स्मार्टफोन में rear पर एक dual rear camera setup है जो 16MP RGB sensor और 20MP monochrome sensor से less है ये sensor aperture f1.8, phase reduction, autofocus और dual LED flash के साथ आते है rear camera 4K video recording करने के लिए भी सक्षम है स्मार्टफोन में दिये गए monochrome वो RGB lens एक साथ मिलकर professional level की image बनाते है और better shots क्लिक करने में मदद करते है rear camera में कई सारे modes भी मौजूद है वो in front camera की अगर बात करे तो selfie लेने वो video chat करने के लिए स्मार्टफोन में 13MP का selfie shooter F2.0 aperture के साथ आता है तो दोस्तों ये रहा camera part अब स्मार्टफोन के दूसरे specifications के और देखते है Honor V10 ये EMUI 8.0 user interface पर चलता है जो नए Android operating system और ये 8.0 पर यादारित है Honor का ये user interface user के behavior वादतों को समझ कर उसे जरूरी काम के लिए एक कदम आगे रखता है और company का कहाना है कि ये smartphone आपको हमेशा अच्छी speed देने के लिए तयार रहता है बेतन performance के लिए इसमें करी 79 OctaCore CPU दिया गया है जिसके चार-cores Cortex A53 पर आधारित है और उनकी speed 1.8 GHz की है और बाकी के चार-cores Cortex A73 based है जो 2.36 GHz की तेजी से काम करते है तो अग्राफिस के लिए यहां माले G72 MP2 GPU भी दिया गया है तो आप बीनल एक प्रॉब्लम के High Graphics गेम भी खेल सकते है इसके लावा कई सारे apps के लिए smartphone में 4GB और 6GB की बड़ी RAM है जिन में से 4GB की RAM के साथ 64GB की internal storage है और 6GB RAM के साथ 64GB के 2 internal storage भी कल्प दिये गए है इस storage को 254GB तक microSD card के जरे बढ़ाना भी संभव है इन technical specifications के अलावा दूसरी बढ़िया बात ये है कि Honor V10 में एक 5.99 inch का Full HD Plus IPS LCD डिस्पले है जिसका resolution 1080 x 2160 pixel का है और ये display 1829 aspect ratio के साथ आता है phone के किनारे पतले है और screen density 403ppi की है इस पर Gorilla Glass का production भी दिया गया है जो screen को मजबूत चीजों के टकराने पर बचाता है company का कहना है कि ये display user को ज़्यादा level तक perfect color accuracy देता है जिससे screen details में दिखाई देती है इस body screen पर movie देखने और games खेलने में अच्छा अनुबव मिलेगा इसे के साथ display में advanced color management वा application mode भी दिया गया है इसे वीडियोस देखते समय आखों को परशानी नहीं होगी दोस्तो एक और बात कि body screen ज़्यादा power का इस्तेमाल करती है और smartphone में power देने के लिए इसे नजर 750 mh की long lasting battery भी दी गई है यह high density battery full charge में दो दिन तक का 7 देती है और वहीं आगर आप heavy user है तो यह battery देट दिन तक का backup देगी दोस्तो honor V10 dual sim smartphone है इसमें hybrid sim slot दिया गया है और यहां second sim slot, sim 2 वो micro SD card के लिए common है तो user एक साथ 2 sim का इस्टेमाल कर सकते है या फिर एक sim और एक micro SD card का ही इस्टेमाल कर सकते है तो जो users एक साथ 3 का इस्टेमाल करना चाहते है उनके लिए यहां problem हो सकती है अब connectivity options की बात करें तो smartphone में 4G VOLT support के अलावा dual band wifi, Bluetooth 4.2, USB-C type port fingerprint reader, GPS वो NFC option भी दिये गए है और कई सारे sensors भी मौझूद है जिसे light sensor, proximity sensors, compass, gravity, fingerprint वगाईरो sensor तो दोस्तो यह सारे खास technical highlights Honor V10 में मौझूद है और इनके अलावा भी कई सारे और कमाल के और मिजर features Honor V10 में दिये गए है सारे features की details जानकर V10 के भारत में launch होने पर हम आपको ज़रूर बताएंगे तो दोस्तों कुल मिला कर यह Honor का एक high-end device है जो बढ़िया camera features के साथ आता है performance speed भी fast है 6GB की बड़ी RAM वा 5.99 इंच का बड़ी डिस्पले है और बड़ी battery भी long lasting है operating system भी सबसे advanced है और हमारे opinion से हर वीरेंट की कीमत specification वा फीजर के लिए आज से सही है भारत में आने पर अगर V10 के वीरेंट से कीमत आपके लिए affordable है तो आप इसे खरी सकते हैं दोस्तों इस वीडियो में इतना ही उमीद है वीडियो आपका अच्छा लगा होगा ऐसे वीडियो के लिए हमें like, comment, share और subscribe जरूर करें और इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया